ISRO को आदित्य L1 में एक और बड़ी कामयाबी मिली है। आदित्य सूर्ययान ने कर दिखाया एक और कमाल। आदित्य सूर्ययान लगातार सामने आई मुसीबतों का सामना करते हुए वह पृथ्वी की कक्षा में तेजी से आगे बढ़ रहा है। ISRO के वैज्ञानिक लगातार 24 घंटे सूर्ययान पर नजर गड़ाए हुए हैं ताकि उसकी कक्षा को समय अनुसार आदित्य L1 ने सूरज के पास पहुंचने से पहले ही एक और कारनामा कर दिखाया है, जिसके बारे में इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। और साथ ही इस समय आदित्य यान कहां पर पहुंचा है इसके बारे में भी हम आपको जानकारियां देने वाले हैं, इसलिए वीडियो के अंत तक अवश्य बने। आदित्य L1 से जुड़ी जानकारी भी ISRO शेयर कर रहा है। 2 सितंबर को श्रीहरिकोटा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से P S L V C fifty seven rocket के जरिए आदित्य सूर्ययान की सफल लॉन्चिंग की गई थी। आपको यह मालूम होगा कि सूर्य गैस का बहुत विशाल का गोला है। ऐसे में आदित्य L1 सूरज के आसपास मौजूद वातावरण की स्टडी करेगा। हालांकि यह भी बताया गया कि आदित्य सूर्य यान सूरज पर लैंडिंग नहीं करेगा और न ही उसके बहुत करीब जाएगा, क्योंकि आपको ही पता है कि सूरज बहुत ज्यादा गर्म है और ऐसे में यदि aditya L1 सूरज की बहुत करीब जाता है तो उसके पास पहुंचने से पहले ही जलकर राख हो जाएगा। इसीलिए वैज्ञानिकों ने इस पृथ्वी से 1.5 मिलियन किलोमीटर दूर L1 पॉइंट का चुनाव किया है, जहां आदित्य L1 सूर्ययान को सफलतापूर्वक स्थापित किया जाएगा और उसके बाद ये सूरज की स्टडी करेगा और सोलर पैनल्स को भी ऑन कर दिया गया था, जिसके बाद इस मिशन में और रेस को बढ़ाने के लिए पहली आउटबाउंड फायरिंग 3 सितंबर के लिए निर्धारित की गई थी। 7 सितंबर को ISRO ने एक पोस्ट शेयर किया जिसमें बताया गया कि aditya L1 ने सेल्फी ली है। इसके साथ ही इसने पृथ्वी और चांद की तस्वीर भी क्लिक की थी। इस समय जो तस्वीर आप लोग अपने मोबाइल फोन पर देख रहे हैं, इस तस्वीर को आदित्य L1 के हाई रेजोल्यूशन कैमरा द्वारा क्लिक किया गया है, जिसमें हमारी पृथ्वी को साफ-साफ देखा जा सकता है कि वह कैसे नीली रंग से दिखाई दे रही है, जिसमें दाएं तरफ आपको छोटा सा हमारा प्यारा चंद्रमा भी दिखाई दे रहा होगा। ये वही चंद्रमा है जिस पर 23 अगस्त के दिन chandrayaan 3 ने सफलतापूर्वक लैंडिंग की थी, जो कि अपनी जगह को लगातार बदल रहा है और पृथ्वी का चक्कर लगा रहा है, इसलिए ये लगातार छोटा होता चला जा रहा है। अब इसी मिशन में ISRO ने एक और पड़ाव पूरा कर लिया है। दरअसल बेंगलुरु के I S T C I C से तीसरी आर्बिटिंग की वह की प्रक्रिया भी पूरी हो गई है। इस दौरान ISRO के बेंगलुरु S T S C S H R और पोर्ट ब्लेयर में स्थित ग्राउंड स्टेशन ने सैटेलाइट की ट्रैकिंग की। अब इसकी नई आर्बिट से दो सौ छियानवे किलोमीटर इन टू इकहत्तर हजार सात सौ अड़सठ किलोमीटर हो गई है। यानी आदित्य सूर्ययान निर्धारित बिंदु पर पहुंचकर हर समय सोलर स्टडी के लिए जरूरी डेटा जुटा पाएगा।
इसमें कुल सात पेलोड लगे हैं जो अलग अलग डेटा जुटाएगा। जैसा कि हमने बताया, ISRO के सोलर मिशन आदित्य एल ने पृथ्वी की कक्षा का तीसरा चक्कर पूरा कर लिया है, लेकिन आरंभ के बाद से यह आर्बिट दो सौ छियानवे इंटू इकहत्तर हजार सात सौ सैंतालीस किलोमीटर की अंडाकार कक्षा में चक्कर काट रहा है। यानी ISRO का सोलर यान पृथ्वी से सबसे निकटतम दो सौ छियानवे किलोमीटर और सबसे अधिकतम इकहत्तर हजार सात सौ अड़सठ किलोमीटर की दूरी पर है। 18 सितंबर को आदित्य L1 एवं धरती के स्क्वायर ऑफ इन्फ्लुएंस से बाहर चला जाएगा। इस पॉइंट को धरती का एग्जिट पॉइंट कहा जाता है क्योंकि यहाँ के बाद धरती के गुरुत्वाकर्षण प्रभाव काफी कम हो जाता है। प्लेयर ऑफ इन्फ्लुएंस से निकलने के बाद अंतरिक्ष से इसकी शुरुआत होगी। यहाँ से आदित्य सूर्ययान ऑनलाइन ग्रीन पॉइंट की तरफ अपना रुख करेगा, फिर हेलो ऑर्बिट की ओर आदित्य L1 बढ़ जाएगा। आप सभी लोगों की दुआओं से ही chandrayaan 3 ने चांद की सतह पर सफलतापूर्वक लैंडिंग की थी। इसीलिए जिस जगह पर chandrayaan 3 ने लैंडिंग की थी उस जगह का नाम शिव शक्ति पॉइंट रखा गया है। chandrayaan 3 की तरह ही aditya L1 mission के भी सफल होने की दुआएं आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में करते रहे। इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। इस वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने मित्रों तक इस वीडियो को शेयर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके।